नमस्कार, मैं रवि कुमार मीणा और आप देख रहे हैं sarvoday TV. आज हम आपकी मुलाकात मित्तल क्लासेस के ओनर से करा रहे हैं, जिन्होंने मित्तल क्लासेस की इतनी बड़ी बिल्डिंग खड़ी करी है, इतने अच्छे संस्कारों के साथ और शिक्षा के साथ एक बड़ा ओहदा palwal ज़िले में प्राप्त किया है। तो ऐसे में मित्तल क्लासेस जो नाम है अपने आप में शिक्षा के क्षेत्र में एक ब्रांड है। तो यहाँ बातचीत करेंगे कि बच्चों का भविष्य कैसे संवारा जा रहा है और जो परिणाम यहाँ के निकल के आ रहे हैं वो परिणाम किस तरीके से, इस इन सब चीज़ों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर ललित जी मौजूद हैं, जिनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि यहाँ जो परिणाम रहा वो किस तरह का रहा। सर, पहले तो हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
A F M C Pune के रिजल्ट के बारे में आप कुछ बताइए कि मित्तल क्लासेस का कैसा परिणाम रहा और मित्तल क्लासेस के बच्चों का किस तरीके से परिणाम रहा।
सर, हाल ही में अभी तेरह फरवरी को संडे को A F M C Pune ने अपनी मेरिट लिस्ट जारी की है, जिसमें उसने 115 बॉयज़ और 30 गर्ल्स का सिलेक्शन हुआ है, जिसमें कि मित्तल क्लासेस के छात्र जितेश शर्मा का भी चयन हुआ है। ये एक बहुत ही गर्व की बात है जो हमारे palwal ज़िले से palwal ज़िले से पहली बार हमारा छात्र एक देश के सर्वश्रेष्ठ, जो कि टॉप फाइव मेडिकल कॉलेजेस में आता है, A F M C Pune, the arm force medical college, वहाँ पर हमारे छात्र का चयन हुआ है।
सर, आपने A F M C Pune की बात की, तो ये A F M C Pune है क्या और किस तरह की सेवाएं यहाँ दी जाती हैं?
जो बच्चे डॉक्टर बनना चाहते हैं, एम बी बी एस करना चाहते हैं, उनके लिए एक पहली पसंद होती है। यूँ तो डॉक्टर बनने के बहुत सारे रास्ते हैं, परंतु हर डॉक्टर जो बनना चाहता है, ए एफ एम सी उसका एक पहली चॉइस रहती है। वहाँ से बच्चे सीधे ही देश की सेवा के लिए निकलते हैं।
जी। कितनी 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 सीटें होती हैं और किस तरह के चयन प्रक्रिया किस तरीके से होती है, इन सब चीज़ों के लिए मेहनत किस तरीके से करनी पड़ती है?
वहाँ सबसे पहले तो इसमें नीट के थ्रू ही बच्चे जाते हैं। हर साल नीट का पेपर होता है, जिसमें कि बच्चों का सेवन ट्वेंटी नंबर्स का पेपर होता है, सेवन ट्वेंटी मार्क्स का पेपर होता है। उसमें से नीट का रिज़ल्ट आता है। Then A F M C की एक अपनी लिस्ट निकलती है, जो कि काफ़ी बच्चों का उसमें आ, नाम होता है। Then A F M C का एक अपना खुद का पेपर होता है, एक रिटन टेस्ट होता है। Then उस टेस्ट के भी कुछ मार्क्स रहते हैं। उसके बाद एक इंटरव्यू होता है एंड उसके बाद फाइनली आफ्टर मेडिकल एक मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। तो इस तरीके से जो इस साल की जो मेरिट लिस्ट निकली है, उसमें हमारे छात्र जितेश शर्मा का भी चयन हुआ है।
सर, जिस तरीके से आपने ये सारा कुछ बताया कि A F M C Pune क्या है, किस तरीके से सिलेक्शन होता है और किस तरह की मेहनत करनी चाहिए, तो ऐसे में बड़े-बड़े जो संस्थान हैं, नामी संस्थान हैं, तो palwal ज़िले का नंबर तो कहीं ना कहीं छूट सकता है पीछे, या फिर palwal ज़िले में भी ऐसी प्रतिभाएं हैं, ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, आप किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं बच्चों को, किस तरीके से तैयारी करते हैं, उनको किस तरह के गाइडलाइन गाइडेंस देते हैं जो बच्चा इस छोटे से ज़िले से निकलकर, इस ग्रामीण आंचल से निकलकर वहाँ जाकर अपना परचम फहराए।
बिल्कुल छात्र बिल्कुल सर, जैसा आपने बताया कि मेहनत तो छात्र की ही होती है, बच्चों की ही होती है। प्रतिभा को अवसर प्राप्त हो, इस मंत्र के साथ मित्तल क्लासेस पर बच्चों की तैयारी कराई जाती है। और जैसा कि अब रिज़ल्ट आपके सामने है, रिज़ल्ट ही सब कुछ कहता है। रिज़ल्ट ने बताया भी है कि मित्तल क्लासेस के फर्स्ट बैच में फर्स्ट बैच में ही छात्र को एएफएमसी पुणे जैसा टॉप मेडिकल कॉलेज जो मिला है, ये एक बहुत ही गर्व की बात है, palwal ज़िले के लिए बड़े गर्व की बात है। और उसी के साथ साथ गगन सिंह, जिसका army college of medical science Delhi में सिलेक्शन हुआ है, दिल्ली का गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज में हमारे छात्र गगन सिंह का सिलेक्शन हुआ है। और साथ में ही भारत भूषण, जिसका आपके नल्लड़ में गवर्नमेंट एमबीबीएस के लिए चयन हुआ है। राहुल एक हमारा स्टूडेंट, जिसका कर्नाटक में ही गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज में उसका चयन हुआ है। तो सर, जैसा आप कह रहे थे कि ग्रामीण आंचल और यहाँ के जो छात्र, उनके लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है कि जो तैयारी आज से पहले बच्चे बड़े बड़े शहरों में जाके करते थे, वो तैयारी करने का मौका उनको अब palwal में मिल रहा है। यहाँ की जो हमारी फैकल्टी है, यहाँ की जो हमारी टीम है, आईआईटीएन फैकल्टीज़, और जो हमारे फाउंडर हैं गौरव मित्तल सर हैं, जैसा कि आप परिचित हो पहले ही, गौरव मित्तल सर खुद आईआईटी रुड़की से पास आउट हैं एंड उन्होंने पाँच से छः साल एक बड़े नेशनल ब्रांड में काम किया है, अपनी सेवा दी है। उसके बाद उन्होंने palwal क्षेत्र के लिए एक सेंटर खोला है, जिसमें अपने दो साल के अंदर ही बच्चों को अच्छे अच्छे कॉलेज में भी पहुंचाया है।
जैसे आपने बताया कि बहुत अच्छी फैकल्टी यहाँ पर मौजूद है, बच्चों को पढ़ाने के लिए, गाइड गाइडेंस देने के लिए, बहुत सारी चीज़ों पर काम करने के लिए फैकल्टीज़ हैं। एक जो जितेश शर्मा की बातचीत की गई, तो जितेश जो है उनका सिलेक्शन इससे पहले भी और कहीं हुआ?
जितेश शर्मा को नीट की जो फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग है उसमें उसको एम्स बठिंडा मिल गया था, परंतु एम्स बठिंडा को छोड़कर उसने एएफएमसी पुणे जाना उचित समझा। एएफएमसी पुणे एक, मैंने पहले भी बताया, सपना है हर मेडिकल छात्र का, मेडिकल एस्पिरेंट्स का एएफएमसी पुणे एक सपना है। और एएफएमसी पुणे सिर्फ एक ऐसा नहीं कि सिर्फ वहाँ से एक एमबीबीएस की डिग्री हो रही है, उसके बाद छात्र वहीं से सीधे देश की सेवा के लिए आर्म फोर्स में एज अ ऑफिसर हमारे बच्चे जो पहुँचते हैं, ये एक बहुत ही गर्व की बात है। और ये हमारे palwal ज़िले के लिए भी बड़े गर्व की बात है कि हमारे palwal ज़िले का लाल जो कि एक अच्छे कॉलेज में जाके अब उसके बाद वहाँ से डॉक्टर बनने के बाद देश के लिए सेवा देगा, ये आगे चल के हमारे लिए बड़े गर्व की बात है और मित्तल क्लासेस के लिए बहुत गर्व की बात है।
ललित सर, जैसा कि आपने बताया एएफएमसी में जाना सभी का सपना होता है, तो इस सपने को पूरा करने के लिए किस तरह की सीढ़ियाँ तैयार की जाती हैं, किस तरह का ताना बाना तैयार किया जाता है, तैयारी किस तरीके से रखी जानी चाहिए और उन सब चीज़ों के लिए जो आपने बताया कि हमारे पास फैकल्टी अब उपलब्ध हैं, तो ऐसे में क्या palwal के बच्चों को बेहतर भविष्य के लिए palwal से बाहर जाने की ज़रूरत है?
देखो सर, जैसा आपने पूछा कि उसके लिए क्या रास्ता है, जो बच्चे दसवीं के बाद ग्यारहवीं में आते हैं वो साइंस साइड से मेडिकल स्ट्रीम लेके अपनी ग्यारहवीं और बारहवीं करते हैं और बारहवीं के पश्चात इसका नीट का एक पेपर होता है। हर, हर किसी बच्चे के लिए जो, जो भी डॉक्टर बनना चाहता है उसको नीट का पेपर देना कंपलसरी है और उसको क्लियर करना कंपलसरी है। वही एक रास्ता है। और उसके बाद भी आज के कंपटीशन के माहौल में जहाँ पंद्रह से सोलह लाख बच्चा नीट का पेपर देता है, उसमें से टॉप के बच्चों को ही एक अच्छा कॉलेज मिलता है। तो उस चीज़ की तैयारी करने के लिए पूरा बच्चे को दो साल बड़े अच्छे से तैयारी करनी होती है, एक अच्छी गाइडेंस के साथ, एक अच्छे कोचिंग सेंटर में, या फिर वो खुद सेल्फ स्टडी करके एक अच्छे टीचर्स के साथ उसको तैयारी करनी होती है। और एक दो साल की एक लंबी जर्नी होती है जो बच्चे को तय करनी होती है एक अपने अच्छे टीचर्स के साथ।
सर, बहुत अच्छी जानकारी दी हमें और सबसे बड़ी बात कि palwal के लिए गौरव की बात है कि यहाँ palwal ज़िले का बच्चा एएफएमसी में सिलेक्शन हुआ उसका, और इतने बड़े टॉप फाइव जो कॉलेजेस हैं उनमें से एक बच्चे का सिलेक्शन palwal से हुआ है। ये बड़े गर्व की बात है। इस तरह की और भी आप रिजल्ट देते रहें। कोई मैसेज अगर आप देना चाहें तो लोगों के लिए तो आप मैसेज दीजिए।
ये सोच के तैयारी ना करें कि पेपर डिले होगा। पेपर थोड़ा डिले हो सकता है बट अपने टाइम से होगा। और डिले होने पे बच्चे अपनी तैयारी को, जो अपना उनका मोमेंटम है तैयारी करने का, उसको लूज़ ना करें। अच्छे से तैयारी करते रहें मेहनत के साथ, और कामयाबी ज़रूर उनको मिलेगी अगर वो एक अच्छे से मेहनत करते हैं तो।
धन्यवाद सर।
हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर ललित मित्तल, जिन्होंने आपको जानकारी दी और बहुत अच्छी जानकारी। सबसे बड़ी अब चीज़ ये है कि palwal ज़िले का एक छात्र जो कि मित्तल क्लासेस में तैयारी कर रहा था, उसने AFMC में उसका सिलेक्शन हुआ है। ये palwal के लिए गौरव की बात है। ऐसे में आप अगर मेडिकल लाइन में किसी फील्ड में जाना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर प्रॉपर गाइडलाइन के लिए मित्तल क्लासेस आएँ और यहाँ आकर अपनी जो भी जिस मेडिकल लाइन में आप जाना चाहते हैं उसके लिए कैसी तैयारी होगी, किस तरीके का गाइडेंस आपको चाहिएगा, उन सब चीज़ों के लिए आप एक बार मित्तल क्लासेस ज़रूर आएँ। मैं palwal से sarvoday TV के लिए रवि कुमार मीणा।